हेलो दोस्तों, welcome to accounting Seekho। दोस्तों, आज की यह वीडियो भी interview के चैप्टर से ही है और आज की इस वीडियो में हम समझेंगे essentials of a successful interview. मतलब interview को सक्सेसफुली पूरा करने के लिए उसमें क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, क्या उसकी अनिवार्यताएं हैं। दोस्तों, किसी भी interview को सक्सेसफुल बनाने की जिम्मेदारी सिर्फ कैंडिडेट या उसके इंटरव्यूअर की ही नहीं होती है, बल्कि यह interview दोनों पक्षों मीन्स एक कैंडिडेट और इंटरव्यूअर के कलेक्टिव एफर्ट मतलब सामूहिक प्रयास और उनकी ईमानदारी होती है। यही एक interview प्रोसेस को सफल बनाती है। तो अगर एक कैंडिडेट के पास interview क्रैक करने की कैपेबिलिटी है, उसके अंदर क्षमता है, लेकिन जो पर्सन उसका interview ले रहा है अर्थात जो इंटरव्यूअर है, तो उसे इसकी परवाह ही नहीं है या उन चीज़ों पर ध्यान ही नहीं दे रहा है, उन कैंडिडेट के अंदर क्या खूबी है, क्या क्वालिटीज़ है, उस पर उसका ध्यान ही नहीं है, तो यह interview अच्छा रिजल्ट नहीं देगा। तो इंटरव्यूअर के नेग्लिजेंस, उसकी लापरवाही interview को असफल कर देती है। तो इसीलिए interview के दौरान अनप्लीजेंट और अननेसेसरी सिचुएशंस से बचने के लिए नीचे दिए गए ये हमारे कुछ पॉइंट्स हैं जिन्हें ध्यान में रखना हमें बहुत ज़रूरी है। इसमें सबसे पहला पॉइंट है to avoid opinion formation. Interview में यह बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि एक इंटरव्यूअर अपने कैंडिडेट के बारे में बहुत जल्दी किसी तरह का स्ट्रॉन्ग ओपिनियन अपने माइंड में ना बनाए, बल्कि इसकी जगह पर उन कैंडिडेट्स की इंफॉर्मेशन, फैक्ट्स और उनकी क्वालिफिकेशंस को एक्सेस करे। क्योंकि आमतौर पर ऐसा हो जाता है कि जब भी कोई कैंडिडेट interview रूम में इंटर करता है तो इंटरव्यूअर उस कैंडिडेट के मैनर, उसके लुक्स, उसके चलने के तरीके या और भी किसी पर्सनालिटी ट्रेट्स के अकॉर्डिंग या बेसिस पर अपना वह ओपिनियन बना लेता है। तो यह राय या ओपिनियन जो उस इंटरव्यूअर ने interview शुरू होने से पहले ही बना रखा है, तो यह ओपिनियन पूरे interview के दौरान उस इंटरव्यूअर के दिमाग में चलता रहेगा। तो किसी interview को सफल बनाने के लिए, सक्सेसफुली उसे पूरा करने के लिए ऐसी किसी तरह की राय बनाने से बचना चाहिए, उसे अवॉइड करना चाहिए। क्योंकि अगर कोई भी इंटरव्यूअर इनडायरेक्टली किसी कैंडिडेट को उसके पर्सनल फैक्टर्स के बेसिस पर लाइक या डिसलाइक करता है तो यह उसे बायस्ड डिसीजन मेकिंग की ओर ले जाता है। तो एक इंटरव्यूअर को इस तरह के ओपिनियन अपने माइंड में बनाने से बचना चाहिए। नेक्स्ट है रिमूवल ऑफ बायस। दोस्तों, यह भी पॉसिबल हो सकता है कि एक इंटरव्यूअर के पास कैंडिडेट की कोई आइडियल पिक्चर हो जो उसने अपने माइंड में पहले से बना रखी है, उसके माइंड में पहले से फिक्स है कि इस तरह के कैंडिडेट को हायर करना है या सेलेक्ट करना है। तो उस इंटरव्यूअर के सामने आने वाले हर एक कैंडिडेट को इन बायसेस से गुजरना पड़ेगा, सफ़र करना पड़ेगा, क्योंकि वह सभी कैंडिडेट में अपनी उस आइडियल पिक्चर को ही ढूंढेगा जो उसने अपने माइंड में पहले से बना रखी है या जो वह उस कैंडिडेट में चाहता है। तो वह जो इंटरव्यूअर है वह उसी को ढूंढने में लगा रहेगा, बाकी चीज़ों पर उसका ध्यान नहीं जाएगा। तो इसमें कैंडिडेट के जेंडर या कोई और क्वालिफिकेशंस हो सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल, कोई दो कैंडिडेट्स हैं जिनकी सिमिलर क्वालिफिकेशंस है, पर उसमें एक मेल है और दूसरी फीमेल। तो यहाँ बायसेस को छोड़कर यह डिसीज़न लेना इम्पोर्टेंट है कि उसमें उनकी स्किल्स क्या-क्या हैं, उनके एक्सपीरियंसेस कितने हैं। तो एक इंटरव्यूअर को इन सारी चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। अगर इंटरव्यूअर सक्सेसफुल तरीके से interview को पूरा करना चाहता है तो उसे इसकी सक्सेस के लिए यह फ़ायदेमंद होगा। एक इंटरव्यूअर को अपने बायसेस को एक तरफ रखकर कैंडिडेट को उनकी एबिलिटी, उनके एक्सपीरियंसेस, उनकी क्वालिफिकेशंस, उनके मेरिट, इन्हीं सारी चीज़ों के बेसिस पर उन्हें जज करना चाहिए। नेक्स्ट है बेसिस ऑफ जजमेंट। दोस्तों, एक इंटरव्यूअर को अपने कैंडिडेट की उन कैपेबिलिटीज़ के अकॉर्डिंग जज नहीं करना चाहिए जो वह अपने पिछले जॉब में किया हो कि वह क्या काम करता था, बल्कि एक कैंडिडेट की इस वक्त मेंटल कैपेबिलिटी क्या है, उसके पर्सनल एटीट्यूड, उसके एकेडमिक बैकग्राउंड और उसके फ्यूचर गोल्स क्या हैं, इन सारी बातों पर ध्यान देना चाहिए, ना कि पिछले कामों से उन्हें जज करना चाहिए। अब जैसे कोई इंटरव्यूअर अकाउंटेंट की हायरिंग कर रहा है तो उसकी यह जजमेंट भी इसके रिलेवेंट क्राइटेरिया पर ही फोकस होनी चाहिए। उसे यह देखना चाहिए कि कैंडिडेट जो है वह accounting सॉफ्टवेयर में कितना स्किल्ड है, वह फाइनेंशियल accounting और accounting के रूल्स रेगुलेशंस के बारे में क्या जानता है। तो वह इंटरव्यूअर ऐसे फैक्टर्स पर ध्यान दे और जजमेंट करे जो सीधे उस अकाउंटेंट के काम से जुड़े हों। नेक्स्ट है एमिएबल इन्वायरमेंट, मिलनसार माहौल। दोस्तों, interview के दौरान एक फ्रेंडली और कंफर्टेबल इन्वायरमेंट या कहें माहौल बनाना बहुत ज़रूरी है। इससे होता यह है कि कैंडिडेट को आराम महसूस होता है और वह अपनी परफॉर्मेंस को और अच्छे से और बेहतर तरीके से डिलीवर कर पाता है। तो एक इंटरव्यूअर को तब तक कठोर व्यवहार नहीं करना चाहिए जब तक कि वह कोई स्ट्रेस अप्रोच अप्लाई ना कर रहे हो। तो कैंडिडेट से अच्छे से क्वेश्चन करना, उनके बारे में जानना समझना यह भी बहुत ज़रूरी है। अपनी सुपेरियरिटी का दिखावा करके कैंडिडेट के सेल्फ कॉन्फिडेंस को हिलाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। इसका नेक्स्ट और लास्ट है एंटिसिपेशन ऑफ कैंडिडेट्स। दोस्तों, कभी-कभी इंटरव्यूअर को खुश करने के लिए जो कैंडिडेट्स होते हैं वह अपने आंसर्स को इंटरव्यूअर के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग ढालने की कोशिश करते हैं। कैंडिडेट्स अपनी सच्ची राय या ओपिनियन को बताने के बजाय वो अपने आंसर्स को इंटरव्यूअर के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग रखने लगते हैं कि इंटरव्यूअर उनसे खुश हो जाएंगे। तो एक interview को सक्सेसफुल तरीके से पूरा करने के लिए या कहें सफल बनाने के लिए उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा करने से उन्हें बचना चाहिए। तो दोस्तों, बस यही कुछ पॉइंट्स थे। ये पॉइंट्स हमें यह इंश्योर करते हैं कि interview के फेयर और अनबायस्ड होने की, यह दोनों के लिए मींस कैंडिडेट और हायरिंग ऑर्गेनाइजेशन के लिए यानी इंटरव्यूअर के लिए फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, इस interview से रिलेटेड और भी बाकी की वीडियोस देखने के लिए आप चैनल में जाकर इसकी प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर चेक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.